Hello everyone, welcome my YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है, UPSSSC की ओर से होम्योपैथिक फार्मासिस्ट के लिए तीन सौ सत्तानवे पदों पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और इसके फॉर्म भरना भी स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप लोगों ने पेट एग्ज़ाम 2023 को दिया है तो आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आपको बता दूं, इसके लिए कुछ स्पेशल क्वालिफिकेशन चाहिए जिससे रिलेटेड मैं वीडियो बना चुका हूं, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। मैंने एक एक चीज़ बताई है तो कि आप अगर किस क्वालिफिकेशन के हैं तो आप किस लिए मतलब इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम जो बात करने जा रहे हैं, आपको पता है किसी स्टूडेंट के बहुत कम मार्क्स आ रहे हैं तो उन्हें लगता है कि पेट कट ऑफ कितना रहेगा, पेट को कट ऑफ को लेकर कन्फ्यूज़न है, तो इस वीडियो में हम पेट कट ऑफ को लेकर बात करेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे Exam Pattern से रिलेटेड। बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि हाँ, हम पेट एग्ज़ाम का जो कट ऑफ है क्वाली क्लियर कर जाएंगे, लेकिन Exam Pattern हमें पता नहीं जिससे हम तैयारी करेंगे, तो उन्हें Exam Pattern के बारे में भी हम इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Exam Pattern से रिलेटेड बात कर लेते हैं। आपको पता है अभी ऑफिशियल UPSSSC ने पैटर्न जारी नहीं किया है, लेकिन 99% चांसेस हैं कि आपको यही Exam Pattern देखने को मिलने वाला है। तो आप इसी से रिलेटेड अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये जो Exam Pattern है इसमें किस किस तरीके का रहने वाला है, आपको ट्रेड जो आपका डीएचपी का डिप्लोमा है जो आपने पढ़ा होगा, तो आपको पैंसठ क्वेश्चन इससे देखने को मिलने वाले। कितने मार्क्स के? पैंसठ मार्क्स के। इसके अलावा यूपीजीके के आपको बीस क्वेश्चन मिलना है बीस मार्क्स के। इसके साथ ही कंप्यूटर के आपको पंद्रह क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है पंद्रह मार्क्स के। यानी टोटल जो आपके क्वेश्चन रहेंगे सौ सौ क्वेश्चन आपके रहेंगे सौ मार्क्स के, और आपको इसके लिए टाइम मिलेगा दो घंटे का आपको इसके लिए टाइम मिलेगा। इसके अलावा इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी वन फोर्थ की, तो ये चीज़ भी आप इसके बारे में ध्यान रखेंगे। तो फिलहाल ये Exam Pattern है, इससे Exam Pattern को आप मानकर अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है UPSSSC का कोई भी एग्ज़ाम होता है यूपीजी के और कंप्यूटर से क्वेश्चन देखने को मिलते ही हैं। बाकी ट्रेड को आपको अपना पढ़ना है और आपकी तैयारी स्टार्ट कर देनी है। तो ये आपका Exam Pattern है, इससे रिलेटेड अपनी तैयारी करेंगे, आसानी से एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं इस पैटर्न के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आपका जो पेट कट ऑफ है कितना रहेगा। बहुत सारे स्टूडेंट के मार्क्स कम आ रहे हैं तो उन्हें लग रहा है कि हम तैयारी करें ना करें किस तरीके से, जिससे कि हमारा ये आ, मतलब तैयारी करना नहीं चाह रहे हैं कट ऑफ के, के चक्कर में कट ऑफ कितना रहेगा। तो सबसे पहली चीज़ आपको बता दूं, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन कितनी रहेगी, पेट 2023 का एग्ज़ाम दिया होना चाहिए। दूसरी क्या है, आपके पास डीएचपी का डिप्लोमा होना चाहिए। तीसरी क्या है, आपको जो इसकी तीन महीने की ट्रेनिंग आपके पास होना चाहिए डीएचपी की। चौथी चीज़ क्या है, जो होम्योपैथिक मेडिसिन बोर्ड है उसके पास का रजिस्ट्रेशन आपके पास होना चाहिए। कुल मिला के ये चार चीज़ें होंगी तो ही आप इसके लिए एलिजिबल होने वाले हैं। अब पेट का जाहिर सी बात है, पेट का एग्ज़ाम तो ज़्यादातर स्टूडेंट देंगे, जिन लोगों ने ये दिया ही होगा, जिन लोगों को ये, ये इस एग्ज़ाम को देना है। डीएचपी का डिप्लोमा भी होगा, तीन मंथ की ट्रेनिंग आपके पास होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। अब बात करते हैं जो वैकेंसी आई है, तीन सौ सत्तानवे वैकेंसी आई है। कितनी आई है? तीन सौ सत्तानवे। हम मान सकते हैं चार सौ वैकेंसी आपके पास हैं। अब इसमें जो मेंस एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाता है, UPSSSC बुलाता है, लगभग पंद्रह स्टूडेंट को कहता है, लेकिन बुलाता कितने को? तीस गुना को।
तो तीन चौक बारह, यानी बारह हज़ार स्टूडेंट को मेंस एग्ज़ाम का देने का मौका मिलने वाला है। अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं कि जिनके पास ये चारों चीज़ों में से एक चीज़ नहीं है, यानी अगर एक चीज़ भी नहीं है तो आप इसके लिए मेंस एग्ज़ाम से देने से रह जाएंगे। तो इसलिए आपको आंखें बंद करके, अगर आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं, ज़ीरो से ज़्यादा आ रहे हैं, यानी greater than zero, greater than zero से आपके मार्क्स आ रहे हैं, यानी आपके मार्क्स नेगेटिव में नहीं है, ज़ीरो नहीं है, तो आप क्या करें, आसानी से तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं बिना किसी कन्फ्यूज़न के। मेरा मानना ये है जितने भी बारह हज़ार स्टूडेंट हैं इनमें सारे वही स्टूडेंट हैं कि जिनके पॉजिटिव मार्क्स आ रहे हैं। तो आप ये ना सोचें कि आपके मार्क्स कम हैं या ज़्यादा हैं, बस आपके जीरो से ज़्यादा हैं और नेगेटिव नहीं होना चाहिए, आप तैयारी कर सकते हैं। UPSSSC जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को मौका देगा मेरे हिसाब से। बाकी एक दो परसेंट ये चांस ना हो, लेकिन ज़्यादातर उम्मीद यही लग रही है कि बारह हज़ार स्टूडेंट में केवल बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे, मान लो किसी के मार्क्स ज़्यादा आते होंगे तो उनके पास डीएचपी का डिप्लोमा नहीं होगा, या फिर तीन मंथ का ट्रेनिंग नहीं होगी, किसी के पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं होगा, तो अलग अलग समस्याएं हो सकती हैं। यानी मान सकते हैं जिनके पास पॉजिटिव मार्क्स हैं और ज़ीरो मार्क्स नहीं है तो वो इसके लिए बिना किसी कन्फ्यूज़न की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और इसी तरह की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और एक बार बात आपको और बता दूं, जल्दी ही जब इसका Exam Pattern आ जाएगा हमने चैनल पर इसकी क्लास भी स्टार्ट कर देंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।